Hello everyone, welcome to this channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इस वक्त आपके माइंड में जो भी पर्सन चल रहे हैं, आज रात वो आपको लेके क्या फील करने वाले हैं। टाइमलेस रीडिंग है, जब आप इसे देख रहे होंगे तब हिसाब से रेजोनेट होगी। मैटर नहीं करता आपकी राशि के हैं, किस जेंडर के, एनर्जी आपसे मैच करती है, दैट मीन्स रीडिंग आप ही के लिए है। ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है, फिर भी जो साइन हाईलाइट होंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। general reading है, जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट हो उतने लीजिएगा, बाकी को स्किप कीजिएगा। सो लेके प्रभु का नाम, जय siyaram। So first card we have ace of cups, Cancer, Pisces, Scorpio, आप या आपके पर्सन हो सकते हैं। नंबर वन एंड जैन मंथ आप लोगों से रेजोनेट कर सकता है। Bottom of the deck energy we have seven, number seven sorry, chariot का कार्ड है, बैलेंस का कार्ड है, libra यहाँ पे कोई हो सकता है। देखिए आपके पर्सन के जो इमोशंस हैं ये ओवरफ्लो हो रहे हैं, ऐसे समझो। देखिए दोनों ही कार्ड बहुत जल्दी के कार्ड है। यहाँ पर इनके इमोशंस हैं जो कंट्रोल में नहीं हो रहे हैं, इधर इनका एक्शन कंट्रोल में नहीं हो रहा, मतलब खुद पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं बट इनसे नहीं हो रहा। सो, ये डेफिनेटली आपके टूवर्ड्स बढ़ने वाले हैं, मूव लेने वाले हैं आपकी तरफ, क्योंकि आ, ये कोशिश तो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं कि अपने इमोशंस को कंट्रोल कर लें, आपकी तरफ ना आएँ, बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश बेकार है इनकी, क्योंकि जैसे इनके इमोशंस ओवरफ्लो हो रहे हैं, इनके कंट्रोल किए कंट्रोल नहीं हो रहे, वैसे इनके अब जो कदम है जो आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं वो अभी कंट्रोल में नहीं होंगे। सो ये आपके टूवर्ड्स बढ़ रहे हैं। जुलाई का महीना आप लोगों से रेजोनेट कर सकता है। नंबर थर्टीन, ओके, डेथ का कार्ड आ गया and ace of sword, okay. So gemini, libra, aquarius आप या आपके पर्सन हो सकते हैं। डेथ का कार्ड है, रीबर्थ भी साथ में है, दैट मीन्स uh, कुछ एंड हो रहा है ताकि कुछ uh, ताकि कुछ न्यू स्टार्ट हो सके। अभी मुझे देखना क्या एंड हो रहा है। टेन ऑफ वॉन्ड्स, ओके। देखिए आपके पर्सन एक लूप में फंसे हुए थे अभी तक, मतलब एक ही साइकिल में बार बार वही साइकिल रिपीट हो रहा है, बार बार बस एक ही साइकिल में घूमे जा रहे हैं, घूमे जा रहे हैं। और ये जो साइकिल है ये इनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का साइकिल है, मतलब अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी में इतने फंस चुके थे, इतने फंस चुके थे कि मतलब एक लूप क्रिएट हो गया जहां अब इन वहाँ से निकलना इनके लिए ईजी नहीं है। लेकिन यहाँ पे डेथ का कार्ड क्लियरली बता रहा है कि अब यूनिवर्स चाहते हैं कि ये इस लूप से बाहर निकले और इनके लाइफ में अब ड्रास्टिक चेंज आने वाले हैं। और ये जो चेंज होगा वो ईजी नहीं होगा, कोई भी चेंज ईजी नहीं होता।
क्योंकि हम किसी भी चेंज को हंसते हंसते एक्सेप्ट करते ही नहीं हैं, सो वो थोड़ा हमें पेन देता है। तो अब आपके पर्सन की लाइफ में एक ड्रास्टिक चेंज आने वाला है जो लिटरली इस इंसान को अंदर तक हिला के रख देगा। कहीं ना कहीं इनको वो एक्शन लेने पड़ जाएंगे जिसको अभी तक ये डिनाई कर रहे थे, जो एक्शन ये लेना ही नहीं चाहते हैं। फॉर एन एग्जांपल, जैसे अपनी फैमिली की सुनते हैं, हमेशा सुनते हैं, आज तक पलट के जवाब नहीं दिया और बस उसी साइकिल में बार बार घूम रहे हैं। बट अब ये जवाब देंगे, ये ब्रेक करेंगे उस साइकिल को। सो, ये जो चेंज होगा ये इजी नहीं होगा इनके लिए, लेकिन हाँ ये तो होगा ही होगा। Two of cups, okay, Cancer, Pisces, Scorpio आप आपके पर्सन हो सकते हैं। आपके ये पर्सन जो हैं ये आपके ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। जस्टिस का कार्ड है, अगेन बैलेंसिंग का कार्ड है, बैलेंस करना चाहते हैं इस कनेक्शन को, ये आपका साथ नहीं छोड़ना चाहते। इवन ये ऐसा समझो कि आ, कोशिश करते हैं, बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं कि आपके टुवर्ड्स ना आए, लेकिन इनसे नहीं होता। अब ये बैलेंस चाहते हैं इस कनेक्शन में, अपनी लाइफ में तो बैलेंस इनके आ नहीं रहा। अब सोचते हैं बैठे बैठे क्या आम, कम से कम इस कनेक्शन में ही बैलेंस आ जाए, क्या पता लाइफ में भी बैलेंस आ जाए। सो, अभी ये कुछ ठीक करना चाहते हैं इस कनेक्शन में। अभी तक इस कनेक्शन में जो गलत हो रहा था उसको सही करना चाहते हैं और इस कनेक्शन को बैलेंस में लाना चाहते हैं, आपका साथ देना चाहते हैं, आपका साथ ये चाहते हैं। ये आपके सोलमेट हो सकते हैं या ट्विन फ्लेम भी हो सकते हैं, बट हाँ सोल का कनेक्शन है, म्यूचुअल फीलिंग्स है, म्यूचुअल लव है यहाँ पर। पेज ऑफ वॉन्ड्स, इतना शफल करने के बाद भी टू ऑफ कप्स का कार्ड अगेन हमारे सामने आया है। दैट मीन्स ये जो कनेक्शन है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, ठीक है। ये कनेक्शन टूटने के लिए नहीं बना। आप दोनों अगर साथ में आए हैं, इस कनेक्शन में आए हैं, आप दोनों जो मिले हैं तो बिछड़ने के लिए नहीं मिले हैं, आप दोनों एक होंगे ही होंगे। This is a powerful connection. अब विद चैरियट कार्ड आपके पर्सन ने एक डिसीजन तो ले लिया कि भाई इनको आपकी तरफ आना है। अब पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बता रहा है जैसे एक प्लानिंग कर रहे हैं कि आना कैसे है। एरिस, लियो, सेजिटेरियस आप आपके पर्सन हो सकते हैं। सो कहीं ना कहीं स्ट्रेटजी प्लान कर रहे हैं, इनको आपका साथ चाहिए एट एनी कॉस्ट, और कुछ ऐसा प्लान कर रहे हैं जिससे आप भी इनको मना ना करो और इनकी भी पीठ ना झुके थोड़ी, मतलब इनको भी आपकी तरफ ज़्यादा बेंड ना होना पड़े। मतलब बहुत कुछ इनके दिमाग में चल रहा है। आपकी तरफ आना है, इतना तो फॉर श्योर मैं कह सकती हूँ, इतना तो आ, ये इन्होंने डिसाइड कर लिया है कि आपकी तरफ आना है। बस ये अभी ये प्लान कर रहे हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है, ट्रैवल करके आपकी तरफ आ सकते हैं। Eight of sword and three of cups, okay.
Cancer, Pisces, Scorpio number three and number two Feb month and March का महीना आप लोगों से रेजोनेट कर सकता है। नंबर एट अगस्त मंथ आप लोगों से रेजोनेट कर सकता है। ओके, अभी आ, मुझे ये चेक करना है ये फंसे कहाँ पड़े हैं, क्योंकि इस लूप से तो ये निकलेंगे डेफिनेटली। जिस भी लूप में अभी ये फंसे हुए हैं वहाँ से तो निकल रहे हैं, यूनिवर्स इन्हें निकालेंगे अपने तरीके से। ओके, एट ऑफ सॉर्ड का कार्ड क्लैरिफाई हुआ है हमारे जजमेंट के कार्ड से। सो देखिए, कुछ नेगेटिविटी है जिसमें ये स्टक है, बट यूनिवर्स है ना, जजमेंट का कार्ड बता रहा है कि आपके पर्सन को अवेयर किया जा रहा है कि निकलो, इन नेगेटिव थॉट से निकलो। आप जजमेंट का कार्ड देखिए प्लीज़। यूनिवर्स खुद, मतलब एक इंसान सोया हुआ है जिसको लिटरली यूनिवर्स जगा रहे हैं कि इट्स अ हाई टाइम कि उठो और एक्शन लो। ठीक है, यहाँ पर आपके पर्सन सोच तो रहे हैं कि इनको आपके साथ यूनियन में आना है with three of cups. Union तो चाहते हैं लेकिन एक्शन नहीं ले रहे। अगेन सेम मैसेज आया है कि uh, सोच तो रहे हैं, डिसीजन ले लिया कि भाई आपके साथ यूनियन में आना है, एक होना है, लेकिन उसके टुवर्ड्स कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, आपके टुवर्ड्स कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं। तो यूनिवर्स इनको यही रियलाइज रियलाइज़ करवा रही हैं कि उठो, अभी ये टाइम है एक्शन लेने का। एम्परर, सो ये आपके डेस्टाइन पार्टनर है विद wheel of fortune. ये आपके डेस्टाइन पार्टनर है, ये आपके डेस्टिनी में लिखे थे। नो मैटर ये लड़का है लड़की, ये ही आपके डेस्टाइन पार्टनर है। यूनिवर्स ने इन्हीं को चूज़ किया है आपके लिए। अब पता नहीं आप किसको चूज़ करके बैठे हो ये मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ यूनिवर्स ने तो आपके लिए यही पार्टनर चूज़ किया है, आपकी डेस्टिनी में है ये इंसान। ओके, wheel of fortune का कार्ड क्लैरिफाई हुआ है नाइट ऑफ पेंटिकल्स। डेफिनेटली इस इंसान से आपको कमिटमेंट मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन इनका जो मूव है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, टर्टल से भी स्लो है, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता है। ये क्या है, अभी उस लूप से बाहर निकलेंगे, ठीक है, तो टाइम लगेगा, आपके टुवर्ड्स एक्शन लेने में टाइम लगेगा। और कमिटमेंट के लिए तो जैसे मतलब सोच ही रहे हैं कि हाँ कमिटमेंट तो देना है, माइंड में ये विचार है इनके, वरना ये कार्ड नहीं आता। दिमाग में तो विचार है ये, लेकिन कब देना है, कैसे देना है, कब तक मतलब ये खुद को रेडी कर पाएंगे कमिटमेंट के लिए, ये इनको नहीं पता, तो उसमें थोड़ा वक्त लग सकता है। जिस दिन ये श्योर हो गए उस दिन आ, उस दिन भी, उसके बाद भी मुझे लगता है थोड़ा टाइम लेंगे एक्शन में। सो, अगर आपको कमिटमेंट चाहिए इनसे तो थोड़ा वेट करना पड़ सकता है आपको, बट हाँ लक आप ही के साइड है, आप जो चाहते हैं वो इस कनेक्शन में आपको मिलेगा। ये इंसान आपकी डेस्टिनी में लिखे हुए हैं, बट आपको वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर यूनिवर्स आपसे पेशेंस चाह रही हैं कि आप पेशेंस रखिए और ट्रस्ट रखिए। Four of pentacles with four of wands.
दो स्पेसिफिक मैसेज मिले हैं। पहला मैसेज मेरे उन व्यूवर्स के लिए है जिनके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड हैं। सो, अगर आपके पार्टनर मैरिड हैं तो आपके पर्सन अभी उस मैरिज को नहीं छोड़ सकते, अ, अभी ये रेडी नहीं है, लेकिन हाँ ये आपको भी नहीं खोना चाहते। और जिन मेरे व्यूवर्स के पार्टनर मैरिड नहीं हैं, आपके पर्सन आपके साथ मैरिज चाहते हैं क्योंकि आपको बिल्कुल नहीं खोना चाहते, आप इनके लिए कोई ट्रेजर से कम नहीं हैं। ओके, अभी मैं यहाँ पर टू पाइल्स रेडी करूँगी, आपको एक पाइल को चूज़ करना है। देखते हैं इस वक्त एट दिस मोमेंट आपके पर्सन आपको क्या बताना चाहते हैं। This is pile number one and this is pile number two. इन दोनों कार्ड में से जो भी कार्ड आपको अच्छा लगे या जो भी अट्रैक्ट कर रहा है, जो भी आपकी इंट्यूशन कह रही है, आप उस कार्ड को चूज़ करें। देखते हैं आपके पर्सन राइट नाउ आपको क्या बताना चाहते हैं, क्या स्पेसिफिक मैसेज है। सो, जिन्होंने पाइल नंबर वन को चूज़ किया है, someday perhaps in another life. Okay, देखिए इनको जो यूनियन है आप दोनों का, जो परमानेंट यूनियन की बात कर रही हूँ मैं, जो हारमोनियस यूनियन है, ये थोड़ा इनको डिफ़िकल्ट लग रहा है। हो सकता है ये मैरिड है तो इनको ऐसा लगता है कि अगर इस जन्म में ना सही, अगले जन्म में तो हम आपके ही होंगे और आप हमारे। सो, ये मैसेज आपको देना चाहते हैं कि इस जन्म में ना सही, अगले जन्म में हमारे, हमारा जो यूनियन है, जो परमानेंट यूनियन है, ये ज़रूर होगा। ओके, जिन्होंने पाइल नंबर टू को चूज़ किया है, कॉम्प्लिकेटेड। वैसे सेकंड पाइल वालों के लिए भी कोई गुड न्यूज़ नहीं है। इनके आपके जो पार्टनर हैं वो आपको बताना चाहते हैं कि इस वक्त बहुत कॉम्प्लिकेटेड की सिचुएशन है इस कनेक्शन में। इनको समझ नहीं आ रहा कि ऐसे गुत्थी उलझ चुकी है कि इसको सुलझाएं कैसे। सो, इनको थोड़ा टाइम लगे, लगेगा, इनको थोड़ा टाइम चाहिए। सो, ये आपको बताना चाहते हैं it's it's so complicated. So आप इनको थोड़ा वक्त दें ताकि आ, ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल सकें। अभी कुछ और मैसेजेस देख लेते हैं मेरे hand written messages. So first message we have, when I miss you I reread our old messages and smile like an idiot. जब भी इनको आपकी याद आती है ये आपकी ओल्ड मैसेजेस रीड करना स्टार्ट कर देते हैं और फिर स्माइल करते हैं बेवकूफ़ों की तरह। हम्म और देखने वाले तो दे, लग, देखने वालों को तो ऐसा लगता है पता नहीं क्या मिल गया ऐसा फ़ोन में, कैसे बैठे बैठे स्माइल कर रहा है, कैसे बैठे बैठे स्माइल कर रही है। उनको क्या पता कि आपको क्या मिल गया, आपके पर्सन को क्या मिल गया। ओके, अभी next message we have, I miss you a lot. आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, सिर्फ मिस ही नहीं करते, ये आपको मिस करके सैड भी होते हैं, इनको आपकी बहुत याद आती है। Next message we have, I am permanently in love with you always and forever. इनको आपसे परमानेंटली लव हो चुका है, ये वो वाला लव है, उसके बाद इनको कहीं लव ही नहीं होगा। मतलब ये ट्रू लव है आप दोनों का और हमेशा हमेशा के लिए हो चुका है इनको। Don't panic, I am stand by you. भाई आप क्यों चिंता करते हो, ये है ना आपके साथ। अभी प्लीज़ ये मत बोलना मेरे व्यूअर्स कि ये है तभी तो चिंता है हमें। <laughs> देखिए वैसे ये आपसे कह रहे हैं कि ये आपके साथ हैं, सो सो आप ज़्यादा टेंशन ना लें। Nobody knows me better than you. कोई भी इनको नहीं समझता, इनके घर वाले इनको कुछ नहीं समझते। आपने कुछ ज़्यादा कुछ समझ लिया इसलिए इन्होंने आपकी वैल्यू नहीं की। सो इनको पता है अच्छे से कि आप इनको अच्छे से समझते हो। You are not my number one, you are my only one. आप इनका कोई नंबर वन नंबर टू इनमें इनमें से नहीं हो। आप जो हो अभी बस आप ही हो, one and only, only you. Okay, अभी सॉन्ग देख लेते हैं, क्या सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं आपके पर्सन आपको। सॉन्ग ज़रूर सुनिएगा, ये इनकी डीप फीलिंग्स आपके टुवर्ड्स। सो सॉन्ग है तू ही रे। ओके, और शायद बॉम्बे मूवी का सॉन्ग है, I don't know कौन सी मूवी है ये। मुझे तो, तो जहाँ तक मुझे ध्यान है, मुझे तो यही ध्यान आ रहा है कि शायद बॉम्बे मूवी है। और सॉन्ग बहुत ब्यूटीफुल है, सैड सॉन्ग है, इमोशंस भरे पड़े हैं इस सॉन्ग में। <laughs> ठीक है, इमोशनल हो जाओगे सुनोगे तो। सो सुन लेना। तू ही रे तेरे बिना मैं कैसे जीऊँ, तो आपके बिना ये कैसे जिएंगे अभी बता देना, अभी आप इनको बता देना, दे देना सजेशन कि कैसे जीना है, और अगर आपको इनके साथ जीना है तो वो बता देना। ओके, अभी यूनिवर्स की गाइडेंस देख लेते हैं, यूनिवर्स आपको क्या गाइडेंस दे रही है। So first card we have mountain god का कार्ड है। There is something out of balance in your life, so do whatever you need to do to correct it. Okay, universe आपसे बोल रहे हैं कि आपकी लाइफ में कुछ तो है जो बैलेंस में नहीं है, चाहे वो आपके इमोशंस हो या आपकी पर्सनल लाइफ में कुछ भी हो सकता है। सो प्लीज़ उसको बैलेंस में लाइए। इस वक्त आपका पूरा फोकस इस बात पे होना चाहिए कि आपकी लाइफ में क्या चीज़ है, कौन सा एरिया है जहाँ पर आपको बैलेंस लाना है, क्योंकि इस वक्त आपकी लाइफ में बैलेंस का होना बहुत ज़रूरी है। सो प्लीज़ फोकस करें अपने बैलेंस पर, अपनी लाइफ के बैलेंस पर। Uh, face your problems head on with confidence and uh, courage and you will emerge victorious. Uh, आपको कॉन्फिडेंस के साथ इस वक्त अपनी प्रॉब्लम्स को फेस करना है, भागना नहीं है प्रॉब्लम से। एक कॉन्फिडेंस के साथ, करेज के साथ आपको उसका सामना करना है, तभी आप उन प्रॉब्लम से निकल पाएंगे, तभी आप उस प्रॉब्लम पर विक्ट्री हासिल कर पाएंगे। सो, दोनों ही मैसेज सिमिलर से हैं। जैसे आपको प्रॉब्लम से भागना नहीं है, ठीक है, अगर लाइफ में कुछ बैलेंस नहीं है उसको बैलेंस कीजिए, भागना तो बिल्कुल नहीं है सिचुएशन से, करंट सिचुएशन से, करंट प्रॉब्लम से भागने से कोई सोल्यूशन नहीं है, इग्नोर करने से कोई सोल्यूशन नहीं है।
तो आपको इस वक्त वो करना चाहिए जिससे आपकी लाइफ में बैलेंस आ सके, जिससे आपके मन में बैलेंस आ सके। अगर आपकी मन की शांति भंग है, इमोशंस इम्बैलेंस है, तो प्लीज़ उनको बैलेंस में लाइए। But it's vital to balance your life, it's vital to balance yourself. Okay, so hope आपको समझ में आ गया यूनिवर्स आपसे क्या कहना चाह रही है। सो प्लीज़ इसको फॉलो कीजिए।
सो गाइस, ये थी छोटी सी रीडिंग, होप आपसे रेजोनेट की है। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखें। जय siyaram।